Hello everyone, welcome to K K CLASSES. आप सभी का स्वागत है K K CLASSES के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। आज हम भारत और अफगानिस्तान, जो कि वर्तमान में तालिबानियों के कब्जे में है, उसके बीच रिलेशन पढ़ेंगे और तालिबान के बारे में भी विस्तृत अध्ययन करेंगे। ठीक है भाई, तो तालिबान के बारे में भी सीखेंगे, यानी कि बहुत कुछ आज हमको सीखने को मिलेगा। और आप आज सीखेंगे इस क्लास में कि जब दो देशों के बीच आपस में नहीं बनती हो या फिर किसी देश के अंदर अगर अंदरूनी कुछ कलह वगैरह होती है तो जो विदेशी जो शासक होते हैं वो उन देशों में कैसे सेंध मारते हैं और किस प्रकार से व्यवस्था बनती है। तो थोड़ा ध्यान से समझना कैसे क्या है मामला। तो हमारा टॉपिक क्या है? तो टॉपिक है भारत और अफगानिस्तान और वर्तमान करंट के मुद्दे से, यानी कि हाल ही में तालिबानियों की जो व्यवस्था है आपने देखी होगी, अखबार में रोज़ आती है और कई लोगों के जो है स्टूडेंट जो है उनके समझ में नहीं आती सर व्यवस्था क्या है। तो क्या है मामला, ध्यान से समझना थोड़ा सा। ये पूरा विश्व का नक्शा है जिसमें आपको पता है कि सर ये वाला भाग एशिया महाद्वीप कहलाता है, ये आपका अफ्रीका और ये आपका उत्तरी अमेरिका और ये आपका दक्षिण अमेरिका। ठीक है, आप थोड़ा ध्यान समझना, मैं पूरा डिटेल जो है इन देशों के बारे में ये जब विश्व का भूगोल पढ़ाएंगे तब बताएंगे आपको। फिलहाल आप थोड़ा सा देखेंगे कौन कौन से देश की मैं बारे में बात कर रहा हूँ। तो पहला जो है एक तो रशिया के बारे में, रस रशिया मतलब रूस के बारे में, यानी कि ये देश आपको दिख रहा होगा ये रूस, तो रूस तो यहाँ पर है, रशिया जिसे कहते हैं रूस। ये हमारा भारत आई और भारत के जस्ट बगल में है PAKISTAN, आप जानते हैं, और जस्ट PAKISTAN के ऊपर है आपका अफगानिस्तान, ये वाला एरिया, ये जो ब्लैक मैंने किया है आपको दिख रहा होगा, भारत के ऊपर ये PAKISTAN के ऊपर ये अफगानिस्तान। ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा। वापस से सुन लीजिए, ये रूस है ये, क्योंकि ये भूमि का समझो पहले कि कौन सा देश कहाँ है, तब जाके आगे की व्यवस्था आपके समझ में आएगी। ये रूस रशिया जिसे कहते हैं, ये इंडिया, भारत के ऊपर PAKISTAN के ऊपर ये है अफगानिस्तान। ठीक है, ये रेड कलर में आपका चाइना है। उसके बाद ये अरब प्रायद्वीप है ये वाला भाग, और जो अरब प्रायद्वीप में ये जो पार्ट वाला है ये वाला एरिया, ये सऊदी अरब कहलाता है, ये सऊदी अरब है। और ये आप हालांकि देखो महाद्वीप ये वाला जो पूरा का पूरा है ये उत्तरी अमेरिका कहलाता है पूरा, जिसमें कनाडा, मैक्सिको, अलास्का वगैरह सब शामिल है।
और ये वाला पार्ट आपका दक्षिण अमेरिका कहलाता है, ठीक है। लेकिन अमेरिका जो शब्द हम नॉर्मली जो प्रयोग में लेते हैं अमेरिका, वो इसके लिए लेते हैं, ये यूनाइटेड स्टेट, तो इसको यूएसए बोलते हैं, USA, United State of America. समझ में आ गई होगी यूएसए। और विश्व की जब ज्योग्राफी आप पढ़ेंगे तो और डिटेल में आप समझ जाएंगे। ये यूएसए है, अमेरिका जिसे कहते हैं अपन, जो कि BARAK OBAMA, डोनाल्ड ट्रंप और आपका कौन सा है आपका जो बाइडन, वो यहाँ के हैं राष्ट्रपति। और ये है रशिया। वापस एक बार पुनः, ये रशिया है, ये भारत, ये PAKISTAN, ये अफगानिस्तान, ये सऊदी अरब, ये अमेरिका, ठीक है भाई। और एक और देश देख लीजिए आप, ये वाला जो देश है ये है ईरान, ये ईरान। अब थोड़ा समझना, इस्लामिक कंट्री किसे कहते हैं? जो इस्लाम धर्म को मानते हैं, मुस्लिम समाज के जो लोग होते हैं वो इस्लामिक कंट्री। तो आपको पता है PAKISTAN भी इस्लामिक कंट्री है, अफगानिस्तान भी, ईरान भी और सऊदी अरब भी। ये सब साउ क्या हैं, इस्लामिक कंट्री हैं, मुस्लिम लोग यहाँ पे रहते हैं। आर्य की बात समझ, इतना समझ में आ गया होगा आपके शायद, ठीक है। अब आगे की कार्रवाई स्टार्ट करते हैं। देखो प्राचीन प्राचीन समय में, यानी कि पहले के समय में, ये ज़्यादा से ज़्यादा लोग, बहुत कम दो देश ऐसे थे जो ब्रिटेन, यानी कि आप कह सकते हैं ब्रिटिश, ब्रिटिश जो थे उनके अधीन नहीं थे। लगभग सारे देश आपके ब्रिटिश के अधीन थे। चाइना, श्रीलंका, भारत, PAKISTAN तो था ही, है? और ये आपका श्रीलंका, ये अफगानिस्तान, सब ब्रिटेन के अधीन थे, ध्यान रखना। लेकिन मैं अब बात कर रहा हूँ किसकी, अफगानिस्तान की। पहले तो ये कंफर्म कर लो कि देखो ध्यान समझना क्या है मामला, कि अंग्रेजों ने कब किसे आज़ाद किया, ये थोड़ा सा ध्यान में रखना। आपको ये तो पता ही है भारत और PAKISTAN को तो उन्नीस सौ सैंतालीस में, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद किया था, आया ना, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत PAKISTAN आज़ाद हुए थे, आपको पता है। ब्रिटेन। चीन, ये प्रश्न डायरेक्ट परीक्षा में पूछे जाते हैं, चीन कब आज़ाद हुआ सर? ये उन्नीस सौ उनचास में। अब ये आपको थोड़ा चिंता का विषय लग रहा होगा, सर भारत के बाद आज़ाद हुआ था? बिल्कुल, ये देखो सारे के सारे जो देश हैं ये भारत के बाद आज़ाद हुए थे, ध्यान रखना।
अब तुम देख लो चीन कितना डेवलप कंट्री हो गया, अपन से दो साल बाद में आज़ाद हुआ था ये, ठीक है। श्रीलंका की अगर बात करें तो श्रीलंका उन्नीस सौ अड़तालीस में और म्यांमार जो कि बर्मा कहते हैं उसे, वो उन्नीस सौ अड़तालीस में। तो श्रीलंका और म्यांमार आप जानते होंगे, भारत के नक्शे में आपने देखा होगा, श्रीलंका और म्यांमार जो है ये उन्नीस सौ अड़तालीस में आज़ाद हुए थे, चीन उनचास में, ये सैंतालीस में थे। लेकिन आज हम अफगानिस्तान पढ़ने वाले हैं, तो अफगानिस्तान जो है उन्नीस सौ उन्नीस में ही, जब हमारे देश में उन्नीस सौ उन्नीस में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है, तो अफगानिस्तान जो है दो मतलब उन्नीस सौ उन्नीस में आज़ाद हुआ था, बहुत पहले, यानी कि भारत से तो बहुत पहले आज़ाद हो गया। देख लो, अब देखो इसकी उन्नीस सौ उन्नीस में आज़ाद होने के बाद भी अफगानिस्तान की स्थिति दयनीय रखी गई है। देखो अब वर्तमान में दो हज़ार उन्नीस जब आया था तो सौवां स्वतंत्रता दिवस मनाया था, सौवां, सौवां मतलब सौ वर्ष हो गए स्वतंत्र हुए। दो हज़ार उन्नीस में सौ, दो हज़ार उन्नीस से उन्नीस सौ उन्नीस से दो हज़ार उन्नीस सौ साल हो गए, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि एक व्यक्ति हुआ करते थे जिसका नाम था खान अब्दुल गफ्फार खान। ये शक्ल आप देख रहे होंगे, व्यक्ति जिसका नाम है खान अब्दुल गफ्फार खान, जिसे सीमांत गांधी भी कहते हैं। सीमांत गांधी क्यों कहते हैं, थोड़ा समझना। भारत में जब स्वतंत्रता का आंदोलन चल रहा था तो यहाँ भारत का तो हेड था महात्मा गांधी। अब इधर की साइड PAKISTAN भारत का हिस्सा था उस टाइम, हाँ या ना, ये भारत का ही था। और यहाँ तक तो भारत का मामला था, यहाँ तो गांधी लीड कर रहे थे पूरे भारत को स्वतंत्रता का। लेकिन इस सीमा के अंत में, सीमा के अंत में आप समझ रहे होंगे, सीमा के अंत के मतलब यहाँ तक तो PAKISTAN भारत था ही, ये सीमा के अंत में यानी यहाँ ये अफगानिस्तान, तो सीमांत गांधी यानी सीमा के अंत का जो गांधी था वो कौन था? खान अब्दुल गफ्फार खान। आ रही है बात समझ में? और इन्होंने भी यानी कि ये इस क्षेत्र में अंग्रेजों से स्वतंत्रता के लिए इन्होंने लाल कुर्ती आंदोलन जो कि काफ़ी फेमस है, वो पठानों के द्वारा इन्होंने की मतलब जो है लीडरशिप में पठानों के द्वारा लाल कुर्ती आंदोलन का प्रयोग किया था स्वतंत्रता के लिए। तो ये इतना आपको समझ में आ गया होगा ये व्यक्ति कौन है, बांग्लादेश के स्वत मतलब सॉरी बांग्लादेश नहीं सॉरी अफगानिस्तान के स्वतंत्रता का जो प्रमुख श्रेय जिसे जाता है अंग्रेजों से, वो है खान अब्दुल गफ्फार खान, जिसे सीमांत गांधी भी कहते हैं। कई बार परीक्षा में पूछा गया है निम्न में से सीमांत गांधी किसे कहते हैं, तो खान अब्दुल गफ्फार खान। ठीक है भाई, इतना समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, आगे थोड़ा समझना।
अभी हाल ही में अफगानिस्तान, आपने देखा होगा कि सर अफगानिस्तान में तालिबानियों ने अटैक कर दिया और वहाँ के जो राष्ट्रपति थे, ये ये राष्ट्रपति महोदय हैं जिसका नाम है अशरफ गनी। क्या नाम है? अशरफ गनी। तो ये देश छोड़ करके भाग गए। बिल्कुल ये अफगानिस्तान जो देश था उसका राष्ट्रपति है ये, और इसके राष्ट्रपति अशरफ गनी नाम है इसका। और ये मोदी के बहुत अच्छे फ्रेंड थे, ध्यान रखना, बहुत गजब के फ्रेंड थे। और एक बार मोदी जब अफगानिस्तान गए साल 2016 में, तो उन्होंने अफगानिस्तान का सबसे पुरस्कार है जिसका नाम है क्या, ये पुरस्कार का नाम आपको दिख रहा होगा, अमीर अमुल्ला खान पुरस्कार। यह अफगानिस्तान का सबसे बड़ा पुरस्कार है, ठीक है। उस पुरस्कार को मोदी से मोदी को दिया था, मोदी को सम्मानित किया था, 2016 की बात है। आ रही है बात समझ में? तो इस प्रकार आपको दिख रहा होगा कि भारत से जब अशरफ गिनी गनी जब था तो भारत से उसके रिश्ते बहुत अच्छे थे कुल मिला के। अब आगे की बात करते हैं, ठीक है। सर अफगानिस्तान की सीमा भारत से लगती नहीं लगती, तो इसके दो जवाब है, हाँ और ना दोनों। अफगानिस्तान की सीमा भारत से लगती है या नहीं लगती, इसके दो जवाब है, हाँ या ना दोनों। सर कैसे, थोड़ा समझना बात को कैसे, चलो मैं यहाँ पर बता देता हूँ, ध्यान से समझना क्या है मामला। ये भारत का नक्शा आपको दिख रहा होगा, या फिर यहाँ बता देते हैं आपको। ये भारत का नक्शा है, ये इंडिया है, आपको पता है, थोड़ा समझना। और ये वाला जो है थोड़ा बहुत ये पाकिस्तान, और फिर है अफगान। अफगान कह दो चाहे अफगानिस्तान कह दो, बात एक है। ये अफगानिस्तान हो गया। अब थोड़ा समझना, पहले ये जो क्या नाम से ये आपका जो पाकिस्तान था वो भारत का हिस्सा था। ये लो, पाकिस्तान जब भारत का हिस्सा था तो इसका मतलब ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट पाकिस्तान का, ये भी भारत का हिस्सा होता था। तो यानी कि भारत यहाँ तक था कुल मिला के, क्योंकि पाकिस्तान भारत का हिस्सा था, भारत से अलग हुआ है पाकिस्तान। तो यहाँ पर एक लाइन खींची गई जिसका नाम था, यानी कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो लाइन खींची गई इसे डूरंड लाइन कहते हैं, डूरंड लाइन।
कौन सी लाइन? ड्यूरंड लाइन, ठीक है, ड्यूरंड लाइन। गांव में कहते हैं ड्यूरांड गए, तो ड्यूरंड लाइन जो है ये PAKISTAN और अफगानिस्तान की महिलाएं जो मुस्लिम समाज के वो आपस में लड़ रही थी, एक ने कहा ड्यूरांड गए, तो ड्यूरंड लाइन, ठीक है। माफ़ी चाहते हैं ऐसे शब्दों के प्रयोग के लिए, लेकिन याद हो जाएगा। तो ड्यूरंड लाइन जो है PAKISTAN और अफगानिस्तान के बीच की लाइन, ठीक है। लेकिन सर आपको पता होगा कि ये तो PAKISTAN है, अब भारत की सीमा तो यहाँ तक ही रह गई है, तो अब ये ड्यूरंड लाइन तो PAKISTAN और अफगानिस्तान के बीच है, भारत के बीच तो है ही नहीं। लेकिन आपको पता है कि भारत का हिस्सा ये वाला जो जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर यहाँ का ये थोड़ा सा जो एरिया है, थोड़ा समझना, थोड़ा सा एरिया किस कलर से बताएं आपको, ये ये थोड़ा सा जो एरिया है, ये वाला एरिया, ये एरिया ऊपर का जम्मू कश्मीर जो इलाका है इससे थोड़ा सा लगता है, ये एरिया है आपका 80 किलोमीटर का, 80 किलोमीटर का एरिया, यानी कि अफगानिस्तान से इधर होके भारत आ सकते हैं, 80 किलोमीटर चौड़ा ये सीमा लगती है, और यहाँ से आप इधर। लेकिन एक बात मुझे बताओ, यहाँ पर तो आपको पता होगा ये तो एरिया ही पीओके का है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर पीओके। अब भारत कहता है, हालांकि भारत के ये कब्जे में नहीं है, लेकिन भारत कहता है ये हमारा ही है, इसलिए भारत और अफगानिस्तान की सीमा 80 किलोमीटर है। लेकिन अफगानिस्तान कहता है ये तो हमारा है पीओके, हमारे अंडर में है ही नहीं। तो फिर अगर पीओके अगर हमारा नहीं है तो फिर ये हमारा अफगानिस्तान से कोई लेना देना नहीं है, कोई बॉर्डर लगता ही नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर आपसे कोई पूछे भारत अफगानिस्तान की सीमा की लंबाई जो है वो कितनी है, तो 80 किलोमीटर आंसर याद रखना, ठीक है। और प्रश्न पूछे कि PAKISTAN और अफगानिस्तान के बीच की लाइन जो बॉर्डर है उसको क्या कहते हैं, ड्यूरंड रेखा। और ये जो ड्यूरंड रेखा है वो अठारह सौ तिरानवे में खींची गई थी, अठारह सौ तिरानवे की बात है बेटा, अठारह सौ तिरानवे, यानी कि जब उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उन्नीस में आपका अफगानिस्तान आज़ाद हुआ था, उससे पहले की बात है ये, यानी कि दोनों जगह ब्रिटेन शासक जो थे, ब्रिटेन के जो लोग थे वो शासन करते थे, ठीक है। तो अंग्रेजों ने ही तो ड्यूरेंट, ड्यूरेंट अंग्रेज का ही तो नाम है, इसलिए ड्यूरंड लाइन खींची भाई, ठीक है। तो ये लाइन आपको लाल कलर की दिख रही है, ये वाली, ये वाली लाल कलर की PAKISTAN, ये अफगानिस्तान और ये है PAKISTAN, दोनों के बीच की लाइन, ये जो लाइन है रेड कलर की, ये ड्यूरंड लाइन है। देखो ये ड्यूरंड लाइन है, ये अठारह सौ तिरानवे में खींची गई थी, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो लाइन है, देखो ये वाली जो है, ये जो जो है 80 किलोमीटर सीमा है जो पीओके के साथ लगती है, ध्यान रखना, ओके। अब थोड़ा समझना, ये इंडिया यहाँ पर रह गया मामला, इंडिया इधर है, इधर है PAKISTAN, PAKISTAN का ये शहर है आपका इस्लामाबाद राजधानी, ठीक है। यह है पेशावर इधर की साइड, और अफगानिस्तान में जो दो शहर मुख्यतः ज़्यादा पॉपुलर हैं, ज़्यादा अफगानिस्तान की जो है पॉपुलेशन ज़्यादा नहीं है, साढ़े चार करोड़ समथिंग लगभग है, ठीक है। तो जिसमें ज़्यादातर जो जनसंख्या है वो दो शहरों में रखती है। और जो महत्वपूर्ण शहर है ये अफगानिस्तान के, एक तो राजधानी है अफगानिस्तान की राजधानी काबुल, और एक जगह है जिसका नाम है कांधार, ठीक है। कांधार, ये वही कांधार है, देखो गांधार अलग है, कांधार अलग है भाई, ध्यान, ठीक है ना। गांधार कांधार शायद अलग हैं, देख लेना एक बार, ठीक है। अब देखो भाई क्या है, एक बात मुझे बताओ, ध्यान समझना। अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान मैंने कहा था उन्नीस सौ उन्नीस को, उन्नीस सौ उन्नीस को आज़ाद हुआ था, किससे? ब्रिटेन यानी ब्रिटिश से। तो अफगानिस्तान में उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर जैसे ही अंग्रेजों से आज़ाद हुआ तो फिर वहाँ राजा शासन करने लगे, एक के बाद एक राजा, उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ तिहत्तर तक। तो उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ तिहत्तर तक राजाओं ने शासन किया, अंग्रेज छोड़ के गए तो राजा शासन करने लगे। और वहाँ का जो अंतिम राजा था, अंतिम राजा, उसका नाम था मोहम्मद जहीर शाह। अंतिम राजा का क्या नाम था? मोहम्मद जहीर शाह। आगे होगी बात आपके समझ में। तो अंतिम राजा जो मोहम्मद जहीर शाह है, आप एक सेकंड, हाँ, अंतिम राजा जो था वो कौन था? मोहम्मद जहीर शाह। अब मोहम्मद जहीर शाह की अगर बात करें तो ध्यान से समझना क्या है, अंतिम राजा था तो इस, इस ये क्या एक बार बहुत तगड़ा बीमार पड़ गया। कौन? मोहम्मद जहीर शाह अंतिम राजा था। इसको किसी आदमी ने सलाह दी कि बेटा तू इटली जा। अब इटली तो सोनिया गांधी वहीं की है, बेटा तू इटली जा, वहां पे इलाज करा के आ। मोहम्मद जहीर शाह जो है वो चला गया इटली इलाज कराने। इलाज कराने चला गया तो ये थोड़ी जाके आ जाएगा, थोड़ा टाइम लगा। तो इधर इसका सेनापति था, किसका? मोहम्मद जहीर शाह का सेनापति, ध्यान से समझना, बहुत डाउट क्लियर होंगे। सेनापति जिसका नाम था दाऊद खान। ये दाऊद इब्राहिम वाला नहीं है, ध्यान रखना, दाऊद खान है ये, ये इसका सेनापति था, ठीक है। तो इधर मोहम्मद जहीर शाह जो है इलाज कराने इटली चला गया, पीछे से इसका जो सेनापति था दाऊद खान, उसने तख्ता पलट कर दिया कुल मिला के।
क्या किया, क्योंकि देखो अफगानिस्तान में राजा का शासन चल रहा था। किसका शासन चल रहा था? राजा का। और अंतिम राजा था मोहम्मद जहीर शाह, ये बीमार पड़ गया था, इटली चला गया। पीछे से इसने तख्ता पलट कर दिया। दाऊद खान बोले बेटा भड़का दी जनता को कि बहुत हो गया, अब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, ये तो वंशवाद चल रहा है फलाना ढिकाना, अब मैं है जो लोकतांत्रिक देश चाहते हैं जैसे कि और देशों में है, समझ रहे हैं? क्योंकि ये बात उन्नीस सौ तिहत्तर के समथिंग की है। तो भारत में भी चुनाव होते थे, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति सब होते थे, सब जगह ऐसा ही होता था। तो दुनिया को भड़का दिया कि यहाँ डेवलपमेंट होगा, मतलब यहाँ की जनता को, अफगानिस्तान की, किसने? दाऊद खान ने। लोकतंत्र बनेगा। लोकतंत्र का मतलब क्या होता है? चुनाव होंगे, वोट डालेंगे दुनिया, जो आप जिसको चुनेंगे वही नेता बनेगा। लोगों ने सोचा यार बात में दम है इसकी में, जैसे मोदी की बातों में दम थी वैसे। तो इन दाऊद खान को लोगों ने ठीक है बोले ठीक है, और इसको फर्स्ट पीएम घोषित कर दिया खुद ने। एक बोले मैं इसका फर्स्ट पीएम, पीएम का मतलब प्रधानमंत्री हूँ, किसका? अफगानिस्तान का, ठीक है। लेकिन इसने एक बात और कही, वो गले तले नहीं उतरी किसी के भी, कि पार्टी एक ही रहेगी। पार्टी का मतलब जैसे बीजेपी है कांग्रेस है, तो जैसे बीजेपी बीजेपी हो या कांग्रेस कांग्रेस हो, दूसरी कोई पार्टी नहीं हो, ये तो फिर लपड़ा हो गया। एक ही पार्टी है तो इसका मतलब, और इस पार्टी का मुखिया खुद बन गया है, इसका मतलब ये ना तो एक तरफा राज, वही राजा का मामला हो गया, तो राजा की तरीके से ही बात हो गई है, तो अच्छी बात है सर। लेकिन फिर अफगानिस्तान के लोग जो है फिर गुस्सा हो गए इस चीज़ से कि ये बात तो गलत है। अफगानिस्तान के लोग गुस्सा हो गए, यार ये बात तो सही है लोकतांत्रिक बनाओगे, लेकिन एक पार्टी क्यों, ये तो तुमने फिर, और उसके मुखिया भी तुम। तो एक व्यक्ति और आया फिर इसके सामने दाऊद खान के बाद, जिसका नाम था नूर मोहम्मद तारिकी। पूरा नाम क्या है? नूर मोहम्मद तारिकी। आ रही है के बात समझ में? और ये लगभग सत्रह सौ उन्नीस सौ तिहत्तर की बात तो अंतिम, ये उन्नीस सौ तिहत्तर की बात तो ये है ही। उन्नीस सौ सतहत्तर में जो है, उन्नीस सौ सतहत्तर में ये व्यवस्था बन गई, पार्टी एक ही रहेगी भाई। और उन्नीस सौ अठहत्तर की बात यह है कि उन्नीस सौ अठहत्तर में एक व्यक्ति ने फिर इनके, इसके खिलाफ, किसके? दाऊद खान के खिलाफ मोर्चा खोल दिया, बोले ये तो गलत है, क्रांति ला दी पूरे देश में, जिसका नाम था नूर मोहम्मद तारिकी। क्या नाम था? नूर मोहम्मद तारिकी। इसने कहा ये गलत है बात, ये चीज़ क्या है, गलत है। उसने, चलो इनकी आप शक्ल भी देख लीजिए थोड़ी बहुत, ये देखो सर ये कौन है? देखो ये जो व्यक्ति है ये है आपका मोहम्मद जहीर शाह। ये अंतिम राजा था अफगानिस्तान का, मोहम्मद जहीर शाह, जो कि बीमार पड़ गया था। देखो बीमार सही लग रहा है, ये इलाज कराने कहाँ चला गया था? इटली। और इसका सेनापति ये रहा, नाम से ही देखो कितना खतरनाक लग रहा है, दाऊद खान। इस दाऊद खान ने क्या है, तख्ता पलट कर दिया और फर्स्ट पीएम घोषित कर दिया, एक ही पार्टी। समझ में आ गई होगी आपके?
ठीक है सर। फिर आगे मैंने क्या कहा था सर, मैंने ये कहा था आपसे कि दाऊद खान ने एक ही पार्टी की व्यवस्था की, फिर एक व्यक्ति उभर के आया जिसका नाम था नूर मोहम्मद तारिकी। तो उस नूर मोहम्मद तारिकी जिसका नाम ये ये व्यक्ति है नूर मोहम्मद तारिकी, ये जो नूर मोहम्मद तारिकी है, ये नूर मोहम्मद तारिकी जो है इसने क्या किया, देखो ये एक ही पार्टी, इससे पहले वो एक ही पार्टी उन्नीस सौ सतहत्तर की बात थी। अफगानी लोगों में क्या आ गया, आपस में गुस्सा आ गया और एक नेता चुन लिया जिसका उन्नीस सौ अठहत्तर की बात है, जिसका नाम है नूर मोहम्मद तारिकी। और जब इसको नेता कर लिया तो फिर अब की बार इस पे आस कर ली इसने अपने आप को, भाई साहब नेता ये क्या बोले मैं इसका फर्स्ट राष्ट्रपति अफगानिस्तान का, वो प्रधानमंत्री बन गया, ये राष्ट्रपति, बोले मैं फर्स्ट राष्ट्रपति हूँ अफगानिस्तान का, बना दिया साहब इसको। थोड़ा समझ में आ रहा होगा, वापस से बता देता हूँ एक बार आपको। ये राजा था, इटली गया, बीमार पड़ गया, फिर इसका सेनापति ये दाऊद, इसने ले लिया मामला, प्रधानमंत्री घोषित कर दिया अपने आप को, और फिर इससे ले लिया फिर इसने नूर मोहम्मद तारिकी। ठीक है, और नूर मोहम्मद तारिकी के बारे में अगर देखें तो आप क्या करेंगे, ध्यान समझना। ये जो नूर मोहम्मद तारिकी है, ध्यान समझना, अब अब होगा स्टार्ट गेम, कैसे होगा मामला। ये नूर मोहम्मद तारिकी जो था वो रूस का दोस्त, रूस से बहुत अच्छे संबंध थे इसके। सर रूस का क्या मामला, थोड़ा समझना रूस का मामला। सर रूस कहाँ से आ गया बीच में, ये देखो ये पीला पीला आपको जो दिख रहा है ये पहले यूएसएसआर हुआ करता था। यूएसएसआर, यूएसएसआर का मतलब, यूएसएसआर का मतलब यहाँ पर मैंने आपको बता रखा है Union of Soviet Socialist Republic. वापस से समझ लीजिए, यूएसएसआर का मतलब Union of Soviet Socialist Republic, यानी कि सोवियत संघ गणराज्य, कुछ ऐसा है इसका मतलब शुद्ध हिंदी में, जिसे हम वर्तमान में रूस कहते हैं, वो यही था। समझ में आ गया? अब देखो भाई क्या है मामला। पहले जो ये यूएसएसआर जिसे रूस कहते हैं वर्तमान में, वो यहाँ तक देखो पीला पीला ये वही था, देखो कितना तक मामला। अब आप देखेंगे देखो ये यहाँ पर ये छोटा सा ये भूखंड दिख रहा है इधर राइट हैंड में, देखो ये वाला, सर ये क्या है, ये वो है जो अमेरिका का अलास्का है, यूएसए का जो उत्तरी अमेरिका, यानी कि जो है यूएसए नहीं उत्तरी अमेरिका कह सकते हैं, उसका ये वाला पार्ट जो है वो अलास्का है। यानी कि आप पीछे नक्शे में देखेंगे तो ये देखिए थोड़ा सा, देखो क्योंकि पृथ्वी गोल है, मैंने आपको बता रखा है, तो ये तो देखो पीला, ये तो रूस है, रूस का ये वाला पार्ट। अब इसी के बगल में ये वाला जो पार्ट आ रहा है, ये वाला, वो यहाँ नहीं दिख रहा, इधर की साइड दिखेगा। देखो ये रहा, ये अलास्का। अब तुम यहाँ पर घबराना मत, यहाँ पर इधर की साइड तो है रूस, इधर की साइड रूस है और इधर अमेरिका। तो अमेरिका और रूस की ज़्यादा दूरी नहीं है, ध्यान रखना, अमेरिका और रूस की ज़्यादा दूरी नहीं है। ये आप दिख रहे हो सर रू, रूस तो यहाँ पर है, अमेरिका यहाँ है। बेटा गोल है पृथ्वी, पृथ्वी गोल है। इस कागज को मोड़ दो, ये अलास्का के टच में आ जाएगा कौन, रूस। ये इसलिए बता रहा हूँ कई विद्यार्थियों को पता नहीं होता है। ठीक है सर। तो पहले जो यूएसएसआर जिसे रूस कहते हैं वो यहाँ तक देखो ये फैला हुआ था, पीला पीला जहां तक है मामला। ये यूएसएसआर था, रूस था। ये आपका इंडिया था ही, इंडिया के जस्ट ऊपर ये PAKISTAN, और PAKISTAN के जस्ट ऊपर ये जो रेड कलर में है ये है आपका क्या, अफगान। क्या है, अफगान, यानी अफगानिस्तान, हाँ है ना, रेड कलर में। अब ये पूरा भाग यूएसएसआर के चक्कर में था। यूएसएसआर मतलब रूस का, वो ये चाहता था कि ये वाला भूभाग भी हमारे अंडर में ही आ जाए, क्योंकि पहले भी यही होते थे। ये भी समझ में आ रही होगी बात आपके, ठीक है। तो ये जो यूएस यूएसएसआर जो था, ये यूएसएसआर ये मानता था कि ये ये भी हमारे अंडर में आ जाए। कौन सा ये भाग, रेड कलर वाला, अफगानिस्तान, ठीक है। अब आगे चलते हैं, थोड़ा समझना। और यहाँ का अब इस टाइम जो राष्ट्रपति बन गया इसका, अफगानिस्तान का, वो कौन था, ये था नूर मोहम्मद तारिकी। और ये नूर मोहम्मद तारिकी जो है वो रसिया का फ्रेंड था इसका, यूएसएसआर का। समझ में आ गई क्या बात आपके? अब इसका मतलब ये जैसे यूएसएसआर रशिया कहे, रूस कहे, वैसे वैसे ये करता था कौन, नूर मोहम्मद तारिकी, क्योंकि फ्रेंड था। तो समझ में आ गई होगी बात आपके, तो ठीक है भाई। अब देखो इधर, अब इसने क्या किया, इस सोवियत संघ रूस ने, इसने ये कहा इस नूर मोहम्मद तारिकी से कि तुम यहाँ के लोगों को शिक्षित करो, थोड़ा मॉडर्नाइजेशन लाओ, आधुनिकीकरण करो, यहाँ फैक्ट्रियाँ स्थापित करो। मुझे अच्छा लगा ये चीज़, ध्यान समझना भाई। यहाँ पर आपको खुद को लास्ट में पूरी वीडियो देखने के बाद ये डिसाइड करना होगा कौन सा देश अच्छा है, कौन सा बुरा है, कौन सा देश शांति चाहता है, कौन सा बेकार है। ये खुद तहकीकात करना, आप खुद वीडियो को पूरा देख करके, और कमेंट और ज़रूर करना भाई, ठीक है।
वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें प्लीज़। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी वीडियो आगे आती रहे तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, ठीक है। अब देखो इधर, यहाँ पर क्या है मामला कि सर यहाँ का राष्ट्रपति कौन था? नूर मोहम्मद तारिकी। अब नूर मोहम्मद तारिकी रशिया का फ्रेंड था। अब जैसे रशिया मतलब रूस के, वैसे नूर मोहम्मद तारिकी करे, महिलाओं को कॉलेज वगैरह स्कूल वगैरह। अब यहाँ पर ये इस्लामिक कंट्री था और इस्लामिक कंट्री में एक कानून चलता है जिसका नाम है शहरिया कानून। सर शहरिया कानून क्या है? ये इस्लामिक कंट्रियों में लागू होता है। शहरिया कानून के अंतर्गत क्या होता है, छठी क्लास से बाद बच्चियों को, लड़कियों को स्कूल नहीं जाने देते। कोई महिला अगर बीमार है तो उसको पुरुष डॉक्टर से इलाज नहीं करने का कानून है। पर्दा करो, बुर्का पहनो, बहुत कठोर कानून है। और अगर इनका पालना अगर कोई नहीं करता है तो उसे फिर बीच चौराहे पे सजा दी जाती थी, बहुत कड़ी, बिल्कुल बीच चौराहे पे लटका देते थे। ये कानून है शहरिया कानून। मतलब समझ में आ गया? तो यानी महिलाओं पे बहुत पाबंदी रखते थे शहरिया कानून के तहत। लेकिन रूस ये चाहता था कि ये कानून ये सारे हटें और ये यहाँ की लड़कियाँ सब विकसित हों, बढ़िया तरीके से पढ़े लिखें। ये रूस चाहता था, जिससे कि जो है ऐसा होगा तो फिर ये इसके अंडर में ले लेगा रशिया की तरह, ठीक है, रशिया के अंडर में, ठीक है साहब, ऐसा हो गया साहब। लेकिन इसी जैसे यहाँ पर देखो, उसी टाइम जो है दो देश बहुत तगड़े थे जिसका नाम था, एक का नाम था यूएसएसआर, आपने अभी अभी पढ़ा, रूस जिसे कहते हैं, और एक दूसरा देश और था जिसका नाम था अमेरिका, यूएसए। अमेरिका, ये देश पूरे विश्व की दो महाशक्तियां मानी जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले यूएसएसआर की फुल फॉर्म तो मैंने आपको बता दी, अब यूएसए की फुल फॉर्म और देख लो। यूएसए की फुल फॉर्म है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, ठीक है, अमेरिका कह देते हैं शॉर्ट में इसे, ठीक है। यूएसए था और रशिया था, भाई ध्यान से समझना क्या है मामला। इन दोनों के बीच शीत युद्ध चल रहा था, ये दोनों विश्व की महान शक्तियां थी भाई। सर शीत युद्ध को क्या कहते हैं? सर कोल्ड वार कहते हैं। कोल्ड वार किसे कहते हैं, शीत युद्ध किसे कहते हैं? तो देसी भाषा में समझो, पहले यहाँ चित्र में देखिए इन दो देशों का क्या है, देखो ध्यान से समझना। देखो भाई, ये रशिया था, इधर से तो ये था, इधर से ये यूएसए, समझ में आएगा, समझ में आ गया होगा आपके, ये यूएसए है, ये आपका रशिया है, दोनों के बीच शीत युद्ध। शीत युद्ध का मतलब ये है कि अभी अभी यानी कि जस्ट जब ये बात चल रही थी, जबकि तब की बात है कि यहाँ दोनों के बीच जो है द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, और द्वितीय विश्व युद्ध में दोनों एक ही साइड थे, ये आपके रशिया और अमेरिका। तो द्वितीय विश्व युद्ध में जब इन्होंने आपने देखा होगा धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्र के बारे में, ज़्यादा डिटेल युद्ध जब पढ़ेंगे तब डिटेल से पढ़ेंगे। तो जब ये दोस्त थे, लेकिन जब जैसे ही द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ तो फिर इन दोनों में जो है आपस में बिगड़ने लग गई, और ये दोनों में आपस में बिगड़ने लगे किसी भी चीज़ को लेकर के। तो शीत युद्ध का मतलब होता है हथियार वगैरह नहीं चलाए इन्होंने, ना कभी कोई युद्ध हुआ, ना कभी कोई गोले बारूद दागे, ठीक है, बस वाक युद्ध कह सकते हैं। शीत युद्ध का मतलब वाक युद्ध, वाक युद्ध का मतलब आप कह सकते हैं कि बोली की युद्ध, यानी कि हम इधर से तो रूस कहे हम अमेरिका के ऐसी कर देंगे, इधर अमेरिका है कि हम रूस के ऐसी कर देंगे, ठीक है, तो इसे ही शीत युद्ध कहते हैं। कभी अखबारों में आती है हेडलाइन, कभी कोई नेता भाषण देता तो वो कहता, इसे शीत युद्ध कहते हैं, और कोई बात है नहीं कोल्ड वार, ये 1945 के समथिंग की बात, ठीक है। अब आ जाओ भाई, तो अमेरिका में ये मतलब जो रूस और अमेरिका जो है दोनों के साथ कोल्ड वार भी चल रहा था, यानी दोनों जो है आपस में चिढ़ते भी थे और आपस में धमकियां भी देते थे कि ये व्यवस्था ऐसा है, ठीक है। और आपको पता ही है कि नूर मोहम्मद जो कि अफगानिस्तान का राष्ट्रपति बना था, वो रूस का क्या था, दोस्त था, और वो चाहता था कि आधुनिकीकरण आधुनिकीकरण किया जाए। वेस्टर्न कल्चर, वेस्टर्न कल्चर का मतलब वेस्टर्न किसे कहते हैं, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है और ये है ईस्ट। तो वेस्ट का मतलब इधर, इधर की साइड कौन है, ब्रिटेन है, जर्मनी, फ्रांस, इटली, ये वेस्टर्न कल्चर ये होता है जो कि गजब तरीके से रहते हैं वो, मतलब वहाँ की जो महिलाओं को खुली आज़ादी, पर्दा वगैरह नहीं, घूंघट वूंघट वगैरह नहीं निकालती, इसलिए इसको वेस्टर्न कल्चर कहते हैं। तो ये रशिया ये चाहता था कि वेस्टर्न कल्चर जो है इसको अपनाएं इधर भी, समझ में आ गया होगा आपके, ठीक है। स्कूल खुले, कॉलेज खुले, मॉल वगैरह खुले, लेकिन रशिया ने ये भी, यानी रूस ने नूर मोहम्मद जो तारीख है उससे ये कहा कि एक काम और करो कि यहाँ जो अफगानिस्तान में जिसके पास ज़मीन ज़्यादा है, जिसके पास ज़मीन कम है उसको दे दो, यानी समझ रहे हैं बात को, यानी कि जिसके पास ज़मीन ज़्यादा है उससे ज़मीन लेकर के जिसके पास कम ज़मीन है उनको दे दो। ऐसी स्थिति में कुछ लोग जो है उनसे क्या हो गए, नाराज़ हो गए, ठीक है। और जब नाराज़ हो गए तो भाई साहब, अब कुछ लोग नाराज़ हो गए, अब जैसे कुछ लोग जैसे नाराज़ हो गए, मान लो कुछ तो लोग नाराज़ हुए होंगे, तो अब यहाँ पर समझना, क्योंकि रूस से चिढ़ता था कौन, अमेरिका, तो अमेरिका और रूस में शीत युद्ध चल रहा था, तो ये जो कुछ लोग जब नाराज हो गए, तो ये नाराज जो हुए वो किस किस से नाराज हुए सर, ये रूस से भी नाराज हो गए क्योंकि उनको पता था रूस कहता है वैसे ये करते हैं, और नूर मोहम्मद जो तारीख है उससे भी नाराज हो गए। इस चीज़ का फायदा फिर अमेरिका ने उठाया।
अमेरिका ने कैसे, थोड़ा समझना, हालांकि देखो अमेरिका जो है, अमेरिका ने जो लोग यहाँ नाराज हुए थे उन लोगों को भड़काना शुरू कर दिया। ये बीज बो दिया अमेरिका ने सबसे बड़ा। अमेरिका चाहता था यार इस अफगानिस्तान पे रूस की अच्छी पकड़ है, समझ में आ रहा है, अफगानिस्तान पे रूस की अच्छी पकड़ है, क्यों ना हम भी इसमें घुसपैठ करें। किस पर? अफगानिस्तान में। कौन चाह रहा है? अमेरिका। हालांकि देखो रूस का जो अच्छा दोस्त था जिस पे पकड़ थी वो अफगानिस्तान थी। और इसी प्रकार एक देश ईरान, इधर बताते हैं आगे, ये देखो ध्यान समझना, ये देश देखो, ये भारत का नक्शा, ये इंडिया है और इंडिया के ऊपर ये PAKISTAN के ऊपर अफगानिस्तान के जस्ट बगल में ये जो रेड कलर में आपको दिख रहा है ये ईरान है। ये भी इस्लामिक कंट्री है, ध्यान रखना, यानी इधर भी मुस्लिम रहते हैं। यहाँ ये जो मुखिया था इसका, यानी इसमें जो अमेरिका जो है इसकी चलती थी, ये अमेरिका का फैन था, ठीक है, यानी कि अमेरिका और ये ईरान दोस्त थे, और ये जो अफगानिस्तान है ये वाला अफगानिस्तान और रसिया ये दोस्त थे, और ये जो ईरान और अफगानिस्तान दोनों इस्लामिक कंट्री है, यानी कि मुस्लिम देश थे। ईरान का फ्रेंड तो था कौन? अमेरिका, और अफगानिस्तान का फ्रेंड कौन था? रसिया, रूस। तो अमेरिका का यहाँ फ्रेंडशिप चल रही थी। अब अमेरिका ने कहा कि यार हम यहाँ एक अच्छा मौका है अफगानिस्तान में एंट्री मारने का, क्योंकि रूस से अभी कुछ लोग जो है चिढ़ रहे हैं। आ रही होगी बात समझ में। और जब ऐसी बात चली तो उन्होंने क्या किया, किन्होंने? अमेरिका ने। अमेरिका ने मुजाहिदीनों को, यानी कि एक बात चलो दूसरी तरीके से बताते हैं, ध्यान समझना। अमेरिका था, सबको दिख रहा है, अमेरिका अफगानिस्तान पर थोड़ा कुछ पैठ बनाना चाहता था, जो कि ईरान के जस्ट बगल में राइट हैंड साइड, ठीक है। आपको अभी भी बताया कि जमीनी विवाद था मामला, तो रूस से खफा थे लोग और नूर मोहम्मद तारिकी से भी खफा थे। फिर उन्होंने क्या किया, ध्यान से समझना, जो लोग नाराज थे किससे, नूर मोहम्मद तारिकी, दूसरा पेन ले लेते हैं, नूर मोहम्मद तारिकी और रसिया से। उसी टाइम ये जो नूर मोहम्मद तारिकी है, ध्यान समझना, नूर मोहम्मद तारिकी जो है यहाँ का जो राष्ट्रपति, उसका विदेश मंत्री उस टाइम जो था, विदेश मंत्री जिसका नाम था हफीजुद्दीन अमीन। क्या नाम था? हफीजुद्दीन अमीन। सर ये कौन था, तो थोड़ा देख लीजिए, हफीजुद्दीन अमीन ये रहा, हफीजुद्दीन अमीन। नूर मोहम्मद जो तारिकी है उसका क्या था, ये विदेश मंत्री था। आगे होगी बात समझ में, नूर मोहम्मद तारिकी का क्या था, ये विदेश मंत्री था। हफीजुद्दीन अमीन ये था, हफीजुद्दीन अमीन।
अब विदेश मंत्री था तो विदेश मंत्री तो इसका मतलब ये अमेरिका वगैरह सब जगह जाता था। तो अमेरिका की एक गुप्तचर संस्थान है यूएसए की अमेरिका, जिसका नाम है सीआईए। सीआईए की फुल फॉर्म है सीआईए, सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट की अमेरिका की ये है, ठीक है, सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफ एजेंसी। जैसे हमारे भारत की गुप्तचर संस्था कौन सी है? रॉ, रिसर्च एनालिसिस विंग। फिर दूसरे नंबर पे इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी, तीसरे नंबर पे सीबीआई सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन, ठीक है। उसी प्रकार से अमेरिका की सबसे बड़ी जो गुप्तचर संस्थान है वो सीआईए है। तो सीआईए ने क्या किया, इस व्यक्ति को पकड़ा, जिसको हफीजुद्दीन अमीन को, जो नूर मोहम्मद जो राष्ट्रपति था किसका, अफगानिस्तान का, उस अफगानिस्तान के जो राष्ट्रपति नूर मोहम्मद का जो विदेश मंत्री था हफीजुद्दीन अमीन, इसको लिया अमेरिका ने अपने अंडर में, सीआईए ने मतलब। उन्होंने कहा बेटा तेरे को हम बहुत माल देंगे, तुम ऐसा करो, यानी कि यहाँ पर जो तुम्हारे जो अफगानिस्तान में है ना, जो कट्टर मुस्लिम है ना, उनको भड़काओ। बोलो सर कैसे भड़काएं? यानी कि जो कबीलाई लोग हैं, कबीलाई लोग का मतलब समझ रहे हैं, जो कबीले में रहते हैं कट्टर मुस्लिम, उनको ये भड़काओ कि ये जो नूर मोहम्मद जो है ना तुम्हारा, रूस से मिलकर के तुम्हारे कल्चर को बर्बाद कर देगा और यहाँ की महिलाएं बेशर्म होती जा रही हैं, पर्दा नहीं कर रही, उनको कॉलेज पढ़ा रहे हैं, मतलब कुल मिला के शहरिया कानून। कुछ लोगों में इतनी बुद्धि होती है। अब तुम सोचना अमेरिका क्या बीज बो रहा है। अमेरिका ने पकड़ा किसको? अफगानिस्तान के विदेश मंत्री को। ठीक है साहब, उसने कहा ठीक है भाई भड़का देंगे। उसने कहा कुल मिला के आप ऐसा करो, तुमको एक काम दे रहे हैं, तुम तो मुजाहिदीन बनाओ। सर मुजाहिदीन क्या कहते हैं? मुजाहिदीन एक, एक इस्लामिक शब्द है, इसका अर्थ ये होता है कि अपने धर्म के प्रति मतलब रक्षा करना, ये मतलब एक तरीके से धर्म, अरे यार कुल मिला के धर्म के नाम पर का मार काट करना कुल मिला के। तो मुजाहिदीनों को तैयार करो। मुजाहिदीन समझ गए होंगे आप, जैसे कि जैसे भारत में बजरंग दल वगैरह, हालांकि मैं इनसे तुलना नहीं कर रहा मुजाहिद, मुजाहिदीनों की, मतलब समझा रहा हूँ, जैसे कि धार्मिक कई होते हैं कट्टरपंथ, वैसे मुजाहिदीनों को तैयार करो। किसने कहा? ये अमेरिका ने कहा। किससे? ये कहा हफीजुद्दीन अमीन, जो कि अफगानिस्तान का विदेश मंत्री था। ठीक है साहब, बोलो सर कैसे तैयार करें? अमेरिका से पूछा कैसे तैयार करें? अमेरिका ने कहा चिंता मत करो, पैसा, अमेरिका कह रहा है पैसा और हथियार तो हम देंगे। ये बीज बो दिया आतंकवाद का अमेरिका ने। ध्यान समझना, जो आगे चल के इसी को दग देगा। अमेरिका ने ये जो बीज बोया है, आगे चल करके आप देखना अमेरिका के लिए कितना नासुर बन जाएगा ये। अमेरिका ने कहा तुम मुजाहिदीन तैयार करो, अमेरिका यानी कि अमेरिका कह रहा है पैसा मैं दूंगा बेटा, चिंता मत करो, हथियार भी मैं दूंगा तुमको, चिंता भी मत करो, ठीक है सर। और फिर अमेरिका का ही एक तो ईरान दोस्त था, दूसरा था एक भारत का पड़ोसी नल्ला PAKISTAN. ये अमेरिका का खास हुआ करता था बेटा, बिल्कुल दाहिना हाथ। तो अमेरिका ने कहा मैं पैसा और हथियार दूंगा और ट्रेनिंग जो है वो PAKISTAN देगा इनको। भाई भारत, भारत और PAKISTAN के क्यों नहीं बनती? इसीलिए नहीं बनती। पैसा मैं दूंगा, PAKISTAN ट्रेनिंग देगा। बोले सर ये बात तो सही है, लेकिन ये मरने मारने के लिए आदमी कहाँ से आएंगे? बोले मरने मारने के लिए मेरा तीसरा हथियार है जिसका नाम है सऊदी अरब। सऊदी अरब ये वाला एरिया देखो, ये वाला एरिया, ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये सऊदी अरब वाला एरिया, ये वाला, ये ये सऊदी अरब है। अब देखो ये बेबुद्धि के बॉन्ड थे ये जो लोग जो थे, ईरान ये भी इस्लामिक कंट्री था, और अफगानिस्तान ये भी इस्लामिक कंट्री था, PAKISTAN इस्लामिक कंट्री, और ये आपका कौन सा सऊदी अरब। इन स-, इन इस्लामिक कंट्रियों को, मुस्लिम जो देश थे, इनको अमेरिका कैसे यूज ले रहा है देख लो आप, आपस में भिड़ा रहा है, बुद्धि थी उसमें, ठीक है सर। तो अमेरिका ने क्या कहा कि बेटा तुमको जो आदमी आएंगे वो सऊदी अरब से लाऊंगा, यहाँ से आदमी उठाओ, फिर इनको PAKISTAN भेजो भारत के नज़दीक, यहाँ यहाँ ट्रेनिंग लगेगी, और फिर यहाँ ट्रेनिंग लगने के बाद पैसा टका अमेरिका देगा ही, फिर इनको भेजो अफगानिस्तान, यानी कि यहाँ पर PAKISTAN के ऊपर, और फिर यहाँ पर रशिया के खिलाफ लड़ाई करो, अफगानिस्तान में नूर मोहम्मद जो था तारीकी उसके खिलाफ लड़ाई करो, मतलब कुल मिला के व्यवस्था खराब करो। क्योंकि अमेरिका डायरेक्ट तो लड़ता नहीं था, अमेरिका डायरेक्ट रशिया से पंगा नहीं लेता था। आ रही होगी बात आपके समझ में, हाँ या ना? ठीक है भाई। सर ये तो व्यवस्था आपकी सर समझ में आ गई कि ये व्यवस्था ऐसी थी, ठीक है सर। तो इस प्रकार मुजाहिदीन बनाने लगे कौन, आपके अमेरिका के हिसाब से PAKISTAN ट्रेनिंग दे रहा था, पैसे अमेरिका दे रहा था, और इन मुजाहिदीनों को सऊदी अरब से लाया गया, सऊदी अरब से यहाँ पर PAKISTAN में ट्रेनिंग, फिर अफगानिस्तान भेजते, और फिर वहां से रूस और जो नूर मोहम्मद तारिकी जो था वहां का राष्ट्रपति, जहां का विदेश मंत्री था हफीजुद्दीन अमीन, हफीजुद्दीन अमीन तो ये कार्रवाई कर ही रहा था, सारे उसी की देख रेख में हो रही थी ये बात सारी। तो जो नूर मोहम्मद जो तारीकी है उसका यहाँ सरकार चलाना बिल्कुल दुस्सावर कर दिया। और ये क्या करते थे, ये जो मुजाहिदीन थे, जो रूस की यहाँ से फ्लाइट आती थी ना ऐसे अफगानिस्तान होते हुए ऐसे कहीं कहीं भी जाती थी, करम तो क्योंकि हथियार अमेरिका देता ही था, खट बम उड़ाते टप नीचे आ जाता था, विमान ही आ जाता था नीचे, हेलीकॉप्टर सवारी फवारी सब नीचे, लूट लाट हटा खत्म। ताश के पत्ते जैसे गिराते थे ना पेड़ के पत्ते, वैसे खट खट नीचे। रूस परेशान हो गया था, यार ये तो तगड़ा काम है, अफगानिस्तान में इतने तगड़े हथियार कहाँ से आ गए। अब उसको पता सब था वैसे अमेरिका, लेकिन पंगा कौन ले। अब तुम देख लो चला के कौन बदमाशी कर रहा है, देख लो। फिर नूर मोहम्मद जो कि रूस का फ्रेंड था, ये परेशान हो गया था। इसने क्या किया, सरकार बचाना मुश्किल हो गया इसको चलाना ही। इसने रूस का दौरा किया, रूस इसका फ्रेंड था ही नूर मोहम्मद का। रूस का जैसे ही दौरा किया, ठीक है, रूस का दौरा किया साहब, और रूस का दौरा किया तो तब मैं बता दूं आपको कि जो इस्लामिक कंट्री है, ध्यान समझना, कौन सा, सऊदी अरब। तो सऊदी अरब भी एक इस्लामिक कंट्री था, मैंने आपको बता ही दिया था। रूस का दौरा किया तो रूस का दौरा करके फिर इसने पूछा कि सरकार कैसे बचाएं। रूस जैसे कहता था वैसे नूर मोहम्मद करता था। बोले ठीक है, इसने कहा, बोले मैं कहता हूँ वैसे करो। रूस ने कहा, यानी कि नूर मोहम्मद कहाँ गया, रूस। रूस गया तो रूस ने कहा बेटा ऐसे करो, विद फैमिली गया था, किसी को शक नहीं हो। रूस ने कहा, रूस ने कहा मतलब रूस का जो इसका जो संचालक था, रा, राष्ट्रपति था जो भी, उसने कहा कि बेटा तुमको पता नहीं, तुम गधे हो एक नंबर के, तुमको पता नहीं तुम्हारा जो विदेश मंत्री है ना, बोला हाँ, क्या नाम है, बोले उसका नाम है हाफिजुद्दीन अमीन। बोला हाँ, वो सारा खेल वो कर रहा है और वो अमेरिका से मिला हुआ है, अमेरिका की जो सीआईए उसके अंडर में वो काम करता है और वो वही भड़का रहा है, वहाँ से हथियार आते हैं, ये हमारी व्यवस्था सारी उसी ने बिगाड़ रखी। बोले हाँ ये बात है, बोला हाँ। तो बोला अब तू जाते ही सबसे पहले उसको हटा मंत्री पद से। बोले ठीक है साहब। अब जैसे इसने फ्लाइट भरी, उतरा अफगानिस्तान एयरपोर्ट पे, ये भनक लेकिन उसको लग गई थी किसको, जो इसका विदेश मंत्री था हाफिजुद्दीन अमीन। हाफिजुद्दीन अमीन को भनक लग गई, वो तैयार मिला उसको वहीं पूरी गैंग के साथ एयरपोर्ट पे ही, आजा बेटा। और जैसे ही एयरपोर्ट के साथ मिला पूरी फैमिली को नस्ते नाबूद कर दिया, मतलब खत्म, हटा टंटा खत्म, मिटा दिया। समझ में आ रही होगी रील क्या है मामला। और फिर खुद ने सरकार बना ली, किसने, किसने बना ली बताओ? नूर मोहम्मद तारिकी के जो विदेश मंत्री था हाफिजुद्दीन अमीन ने। और हाफिजुद्दीन अमीन किसका खास था? अमेरिका का। अमेरिका के सीआईए ने तो करा था। इसका मतलब जिस अफगानिस्तान के ऊपर रूस का हुकूमत चलता था वो अब हाफिजुद्दीन अमीन के बनने से, यहाँ का शासक बनने से अब किसका शासन चलने लग गया? अमेरिका का। किसमें? अफगानिस्तान में। समझ में आ गई होगी गेंद किसके पाले में गई अब? ठीक है सर। अब तुम कहोगे सर अफगानिस्तान की हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं क्या? बेटा तभी समझ में आएगा, मजा आएगा और डिटेल से व्याख्या आपके समझ में आएगी, चिंता मत करो। ठीक है। खुद सरकार बना ली, यानी कि अब जो गेंद जो है यूएसए के हाथ में चलेगी सर। ठीक है सर, अच्छी बात है। लेकिन भाई साहब जब उसको रूस को पता था कि जब आदमी हमारे पास यहाँ से नूर मोहम्मद आया था तारीकी घूमने के लिए विद फैमिली, और वापस यहाँ से गया और उतरते ही मार दिया, और उसको पूरा पता था रूस को कि इसके पीछे हाथ है अमेरिका का। खोपड़ी खराब हो गई रूस की, यार इतनी हिम्मत, जो आदमी मेरे घर आया यहाँ जाते उसको सल्टा दिया और खुद ने पूरा देश को संभाल लिया, तो हमारे साथ गद्दारी होगी। तुरंत रूस ने वैसा आक्रमण कर दिया किसके ऊपर? थल सेना से तुरंत आक्रमण कर दिया किसने? रूस ने अफगानिस्तान के ऊपर। और ये बात है लगभग सत्रह सौ निवासी, सॉरी नाइनटीन सेवेंटी नाइन, उन्नीस सौ निवासी की बात कर रहे हैं हम। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में रूस ने आक्रमण कर दिया किस पर? अफगानिस्तान के ऊपर। गुस्सा आ गया, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में कर दिया। और जैसे ही आक्रमण किया, और ये जो जो वह शासक बना था ना हाफिजुद्दीन अमीन, जो कि विदेश मंत्री था, उसको सल्टा दिया रूस ने, हटा टंटा खत्म। और जैसे सल्टा दिया तो फिर उसकी सरकार गिर गई। अब वापस गेंद किसके पाले में बताओ भाई? <laughs> वापस रूस के पास आ गई गेंद। यानी कि जो अमेरिका का पिट्ठू था सीआईए का हाफिजुद्दीन अमीन, वो मर गया, रूस ने मार दिया। और रूस ने मार दिया तो अब जो है अफगानिस्तान में किसका राज चलेगा? अब रूस का चलेगा वापस। सर ठीक है, रूस का चलेगा। अब गुस्सा आ गया अमेरिका को। अब तुम कहोगे गुरुजी ये क्या पढ़ा रहे हैं? अरे बेटा तुम समझो तो सही। अब अमेरिका को गुस्सा आ गया, और जैसे ही अमेरिका को गुस्सा आया तो उसने मुजाहिदीन मुजाहिदीन जो कि उसने तैयार किए थे पहले, उनको भड़काना स्टार्ट कर दिया दोबारा खतरनाक तरीके से।
उधर ही जब इसको भड़काना स्टार्ट किया तभी एक, एक व्यक्ति और है, ध्यान समझना, एक जगह जगह उसमें जो मुजाहिदीनों के जो कबीलाई जो थे उनका नाम में एक शब्द और आता था, यानी कि उन्होंने फिर ये कहा कि चलो ठीक है अब ऐसी करनी है रूस की। अमेरिका ने भड़काना स्टार्ट कर दिया अफगानिस्तान के लोगों को, यहाँ के कबीलाई लोगों को, और नए नए संगठन बने। तभी उन्होंने सोचा अमेरिका ने कि यार यहाँ की जो एक संगठन बना छात्रों का संगठन, तालिब, तालिब, थोड़ा नाम समझना, तालिब, तालिबान कैसे आया, तालिब, PAKISTAN अफगानिस्तान में तालिब कहते हैं स्टूडेंटों के समूह, स्टूडेंट्स, स्टूडेंट को उर्दू में तालिब कहते हैं, ध्यान रखना। स्टूडेंटों को इंग्लिश में क्या कहते हैं, सॉरी उर्दू में तालिब। तो स्टूडेंटों का एक, जैसे कि यहाँ छात्र संघ अध्यक्ष होते हैं, वैसे वहाँ पर तालिब स्टूडेंटों का जो तालिब बन गया, तो तालिबों को भड़काना स्टार्ट कर दिया। और ये तालिब जो है आगे जा कर के एक संगठन बनेगा तगड़ा, जिसे तालिबान कहते हैं। तो तालिबान तालिबों से मिलकर बना है, जो कि एक स्टूडेंटों का संघ था, ध्यान रखना। और जो इस तालिबान का या तालिब का जो संगठन का मुख्य सरगना था, मुख्य हेड जो था, वो था आपका उमर, मुल्ला उमर। क्या नाम था? मुल्ला उमर। आगे जाके पढ़ेंगे उसके बारे में, चिंता मत। ठीक है सर, तो ये चीज समझ में आ गया। तो इस प्रकार तालिबान कैसे, अफगानिस्तान में तालिबान कैसे आया, समझ में आ गया। यहाँ लोगों को भड़का रहा था अमेरिका कि तुम्हारे बहन बेटियां पढ़ लिख करके व्यवस्था खराब कर देगी, तुम्हारी घूंघट रखो, फलाना ढिकाना, ये तो इस्लाम के खिलाफ है, फलाना ढिकाना। और भड़का करके, ऐसे नहीं भड़काते, मीठा जहर है, ऐसे नहीं एक दो दिन में भड़क जाएं। यहाँ के लोगों को ये इनकी नहीं मानेंगे, यहाँ के कुछ लोगों को भड़का के फिर ये करते थे। ठीक है सर, फिर क्या हुआ ध्यान समझना। ठीक है, अब मुझे बताओ, इन्होंने भड़काना स्टार्ट किया, लेकिन राज तो रूस का ही चल रहा था, ध्यान रखना, क्योंकि रूस ने उसको मार दिया था। किसका, किसको मार दिया था? हाफिजुद्दीन अमीन को मार दिया था अटैक करके अफगानिस्तान पे। तो अब रूस की सत्ता चल रही थी, यानी कि रूस का कोई प्रतिनिधि था, मतलब रूस का ही कोई मिलने, मतलब जो भी खास आदमी वो चला रहा था। और रूस ने अपनी सेना यहाँ पर पटकी रखी थी दस साल तक। रूस ने खुद की सेना कितने साल तक? दस साल तक पटकी रखी यहाँ पर। और जब दस साल छोटा मोटा काम नहीं है, सेना पड़ी रहेगी, उसको खाना पीना, गोले बारूद हथियार, इतना तगड़ा खर्चा था कि इनके झाग बाहर आ गए। किसके? रूस के। रूस ने कहा बाहर में जाए जनता भाई साहब, दस साल हो गए, कोई लेना नहीं देना नहीं। और दस साल का मतलब आपको पता कब आक्रमण किया था? सत्रह सॉरी उन्नीस सौ उनासी, उन्नीस सौ उन्यासी को आक्रमण किया था, दस साल का मतलब उन्नीस सौ नवासी को रूस जो है, ध्यान समझना, रूस वापस यहाँ से सेना हटा ली, वापस आ गई, बोला आ जाओ अपने घर, होगी जो देखी जाएगी। और जैसे ही रूस ने अपनी सेना हटाई अफगानिस्तान से, कौन कौन से लोगों के कान खड़े हो गए बताओ? सर अमेरिका के आ गए दुश्मन मेरा, अमेरिका के कान खड़े हो गए। यहाँ पर जो मुजाहिदीन थे उनके कान खड़े हो गए, मौज हो गई। तालिब जो जो संगठन था मुल्ला उमर का, उसके कान खड़े हो गए। PAKISTAN के मजे हो गए, PAKISTAN भी तो इसी, सऊदी अरब, इनके मजे हो गए। देखो वापस किस किस के, जैसे ही यहाँ से रूस की सेना वापस गई सऊदी अफगानिस्तान से, तो अमेरिका के मजे हो गए, PAKISTAN के मजे हो गए, PAKISTAN में ट्रेनिंग लगती थी मुजाहिदीनों की, मुजाहिदीनों के मजे हो गए, तालिबानों के, तालिब के मजे हो गए, सऊदी अरब से लोग जाते थे उनके मजे हो गए। ठीक है सर, ठीक है साहब। फिर क्या हुआ, जैसे ही यहाँ पर अफगानिस्तान से रूसी सेना इधर वापस गई, तो तुरंत यहाँ पर मुजाहिदीनों का मामला जो था, कबीले, वो आपस में ही लड़ पड़े। और जब आपस में लड़े पड़े वो कि भाई मैं शासन चलाऊंगा अफगानिस्तान में चलाऊंगा, तो वहाँ जो सबसे ताकतवर जो उभर के आया वो था स्टूडेंट संघ, तालिब। तालिब का मतलब तालिबान। और इस पे तालिबान ने पूरे पे कब्जा कर लिया। ये बात है, पूरे अफगानिस्तान पे कब्जा कर लिया। ये बात है उन्नीस सौ अट्ठानवे की। कब की बात है? उन्नीस सौ अट्ठानवे की बात है। पूरे अफगानिस्तान की राजधानी काबुल पे पूरे पे कब्जा कर लिया, मार धाड़ मचाई, धड़िया खतरनाक, फांसी पे लटका दिया धुआंधार तरीके से। उन्नीस सौ अट्ठानवे की बात है, हाँ या ना? उन्नीस सौ अट्ठानवे तालिबान ने, तालिब समझ में आ गया कैसे, स्टूडेंटों का संघ जिसका मुखिया कौन था, मुल्ला उमर, उसने पूरे अफगानिस्तान पे कब्जा कर लिया। ये साथ दे रहा था अमेरिका, ध्यान रखना, ठीक है सर। जैसे ही कर रहा था ये उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेके 2001 तक ही रहा, उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेके 2001 तक। और इस उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2001 तक इन्होंने इतनी मार धाड़ मचाई, इतनी मार धाड़ मचाई, मत पूछो बात। और इन्होंने खुद कब्जा कर लिया किसमें। अब फिर ये अमेरिका को भी कुछ नहीं समझने लगे, कौन है, तालिबानी। में जाए बोले अमेरिका, क्यों? क्योंकि ये आपस में जब ये लड़ने लग गए थे आपस में मुजाहिदीन, ये तालिबानी आपस में लड़ रहे थे ना, तभी तो तालिबानों ने कब्जा किया। तो ये लड़ रहे थे तो आपस में, ये आपस में हथियार किसके ले रहे थे लड़ने में काम, अमेरिका के, क्योंकि अमेरिका हथियार देता था। अब अमेरिका ने सोचा यार हथियार मैं दे रहा हूँ, मैंने रूस के, रूस से पंगा लेने के लिए हथियार दे रहा हूँ और ये लड़ रहे हैं आपस में ही, मेरा नुकसान हो रहा है। अमेरिका ने हथियार देना क्या कर दिया, बंद कर दिया, पैसे देने बंद कर दिया। क्यों? क्योंकि ये तो आपस में ही लड़ रहे थे, वो तो रूस के लिए कर रहा था सारा कुछ, क्योंकि पूरे विश्व में रूस और अमेरिका दोनों ही सबसे ताकतवर थे, वर्चस्व की लड़ाई थी। तो जैसे ही हथियार देना बंद कर दिया तो तालिबान के जो लोग थे, तालिब, उनकी खोपड़ी खराब हो गई। यार तेरा काम था तब तो हथियार दे रहा था, अब नहीं दे रहा, खोपड़ी खराब। हाँ या ना? चलो अब उन्नीस सौ अट्ठानवे आपको बताया मैंने, उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेके दो हज़ार एक तक अफगानिस्तान में किसका शासन रहा? तालिबानों का, मार धाड़ काट। और उस टाइम जब अफगानिस्तान का जो राष्ट्रपति था उस टाइम का, उसका नाम था नजीबुल्लाह। क्या नाम था? नजीबुल्लाह। सर ये नजीबुल्लाह कैसा था देख लीजिए भाई, देखो ये तो मैंने आपको बता ही दिया। देखो जो मैं मुल्ला उमर की बात कर रहा था जो कि तालिबों का नेता था, तालिबों का नेता का मतलब, तालिब का मतलब क्या होता है? स्टूडेंट। तो मुल्ला उमर जो था वो ये था बेटा, ये ये मुल्ला उमर है बेटा, ये मुल्ला उमर है ये वाला। सर इसकी एक आंख कहानी कैसे है बेटा? जब ये रूस से पंगा ले रहा था, क्योंकि रूस, रूस से ही तो मुजाहिदीन तैयार बन के यही तो था भाई, रूस से जब लड़ता था तो इसके जो है गोला बारूद में इसकी आंख जो है खराब हो गई थी, इसलिए थोड़ी एक आंख मिची हुई है इसकी, ध्यान रखना। मुल्ला उमर इसे कहते हैं भाई, ठीक है। अब सर ये कौन है? ये ओसामा बिन लादेन, अभी बाद में चर्चा करेंगे, चिंता मत करो इसके बारे में। मैंने बात की कि सर एक राष्ट्रपति हुआ करते थे जिसका नाम था क्या? नजीबुल्लाह। ये देखो राष्ट्रपति जिसका नाम था नजीबुल्लाह को खुलेआम फांसी दे दी थी किसने? देखो ये रहा उन्नीस सौ अट्ठानवे को काबुल पर तालिबानियों ने क्या कर लिया था? कब्जा कर लिया, दो हज़ार एक तक कर लिया, उन्नीस सौ अट्ठानवे से दो हज़ार एक तक। और जो यहाँ का राष्ट्रपति था नजीबुल्लाह, इसको सरेआम फांसी दे दी थी। ये बोर्ड पे आपको दिख रहा होगा फांसी कैसे दे रहे हैं, आप देख लो। ये भी चौराहे पे खंबे पे रोड की लाइट पे लटका दिया ऐसे। देखो ये तालिबानी कैसे गले मिल रहे हैं, ये देखो बम का गोला हाथ में, राष्ट्रपति को खंबे पर लटका दिया सरेआम। तुम देखो कितना खतरनाक मामला है। ये ऐसा था पहले, देखो ये राष्ट्रपति साहब ये लो लटका दिया। लेकिन ध्यान समझना, एक मिनट मैं थोड़ा पीछे जाऊंगा, आपको समझाऊंगा व्यवस्था क्या है। आपको मैंने अभी अभी बताया था, ध्यान रखना, क्या बताया था सर? मैंने आपको ये बताया था कि अमेरिका पैसे देता था, सऊदी अरब से लोग जाते थे, PAKISTAN में ट्रेनिंग लगती थी, तब अफगानिस्तान जाके फिर लड़ाई करते थे।
तो ऐसे बीच यहाँ सऊदी अरब से, अमेरिका के कहने पर सऊदी अरब से एक आदमी गया जिसका नाम था ओसामा बिन लादेन। क्या नाम था बेटा वो? ओसामा बिन लादेन, जिसका नाम सबने सुन रखा होगा, जो अलकायदा का प्रमुख था, ध्यान रखना। तो कई लोग उस ओसामा बिन लादेन को PAKISTAN का मानते हैं, ध्यान रखना वो सऊदी अरब का था। जन्म कहाँ हुआ था उसका? सऊदी अरब में। उसने ट्रेनिंग कहाँ ली? PAKISTAN में। और रहता कहाँ था? अफगानिस्तान में। समझ में आ गई? अफगानिस्तान में जब उसने, अब तुमको मैंने क्या कहा था, अमेरिका ने पैसा देना और हथियार देना कर दिया बंद। अब ओसामा बिन लादेन की खोपड़ी खराब, मतलब और भी बड़े कारण रहे होंगे अमेरिका और इनके बीच में। तो अमेरिका और इस तालिबान के जो, या फिर यहाँ ओसामा बिन लादेन एक मुजाहिद, एक अलकायदा का जो प्रमुख था, उसने एक नया संगठन बनाया था अलकायदा, ओसामा बिन लादेन ने। यहाँ देखेंगे ये है ओसामा बिन लादेन, ठीक है। अब थोड़ा समझना, अमेरिका ने सऊदी अरब से एक आदमी भेजा यहाँ पे ट्रेनिंग करके जिसका नाम था ओसामा बिन लादेन। अब ओसामा बिन लादेन यहाँ रहने लगा, कहाँ? साउ-, साउथ, कहाँ? अफगानिस्तान में। अब सर अफगानिस्तान में ऐसे कैसे चल जाएगा? इसको शरण दी थी फिर किसने? उमर, मुल्ला उमर ने, जो एक, एक आका काना था ना, उसने पनाह दी थी उसको। किसको? ओसामा बिन लादेन को। उसने पूरी व्यवस्था की थी, यहाँ रहे, यहाँ खाना खा, ये व्यवस्था है पूरी। समझ में आ गई होगी बात आपके। तो ओसामा बिन लादेन को <clears throat> इस व्यक्ति ने पनाह दी थी, मुल्ला उमर ने, और ये ओसामा बिन लादेन की पूरी व्यवस्था की, ठीक है। तो ये देखो मैंने लिख दिया, ओसामा बिन लादेन सऊदी अरब से यूएसए यानी अमेरिका के कहने पर अफगान भेजा था भाई। समझ में आ गया? अब थोड़ा समझना भाई। तो मैंने क्या कहा अभी अभी आपको, अमेरिका ने पैसे देना क्या कर दिया था बंद, अमेरिका का दुश्मन बन गया। अमेरिका और ओसामा बिन लादेन के आपस में बनती नहीं थी, खतरनाक। ओसामा बिन लादेन ने क्या किया कि अमेरिका की बुद्धि ठिकाने लानी है, हमको हथियार नहीं देता। अब तुम सोचो, अमेरिका के पैसे से और हथियार से ही ये Taliban, Osama bin Laden, Saudi अरब से यहाँ सारा कुछ इन्हीं के हाथों से हो रहा था। लेकिन अमेरिका ने ये रूस के लिए किया था, लेकिन अब उसी के लिए ना व्यवस्था बन जाएगी। और ये बहुत अच्छा उदाहरण है जिसके लिए आप जितना कुछ करोगे ना वही तुम्हारे लिए घातक हो जाएगा, ध्यान रखना। अब देखो इधर, अमेरिका और ओसामा बिन लादेन के बिल्कुल नहीं बन रही भाई साहब। ओसामा बिन लादेन ने पूरी प्लानिंग की और लोगों को तैयार किया और यहाँ से बहुत सारे लोग यहाँ पर भेजे, कहाँ? अमेरिका। और अमेरिका भेजे, उनको बहुत सारी ट्रेनिंग दी। कभी डिटेल में आप कमेंट करके बताना, उसके बारे में बताएंगे। अमेरिका में एक तीन चार जगह, चार हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर नहीं कह सकते, प्लेन कहेंगे, हवाई जहाज, जिसमें बहुत सारे यात्री बैठे थे।
यहाँ से ओसामा बिन लादेन ने बहुत सारे आतंकवादी भेज दिए वीजा वीजा तैयार करके अमेरिका। एक दो साल रहे वहाँ पर और वहाँ पे ट्रेनिंग की, एयर क्या कहते हैं उसको, पायलट की ट्रेनिंग ली अमेरिका में ही, और सारा कुछ किया और फिर यहाँ व्यवस्था की सारे कुछ, और फिर चार जो प्लेन थे उनको हाईजैक कर लिया, उड़ान भर ली और फिर वहीं पे हाईजैक कर लिया। पहले इतनी व्यवस्था सुरक्षा नहीं थी, इतनी तलाशी नहीं होती थी पहले। ठीक है सर, हाईजैक कर लिया तो भाई साहब हाईजैक करते ही पिस्टल या फिर जो भी बंदूक वगैरह दता दी पायलट के, बेटा इधर मोड़। लेकिन उनमें से जो हाईजैक किया था वो उन्होंने पायलटों को मार दिया और खुद उड़ाने लग गए। ट्रेनिंग ले रखी थी उन्होंने उड़ाने की। ओसामा बिन लादेन छोटा मोटा आदमी थोड़ी था, तो वो खुद उड़ाने लग गए हवाई जहाज और खुद उड़ाने लगे। उनको ऐसे तरीके से तैयार करते थे ये लोग ओसामा बिन लादेन कि उनको इतने खुद की जान की परवाह नहीं। उन्होंने क्या किया, एक बिल्डिंग थी अमेरिका की बहुत तगड़ी, अमेरिका की बहुत तगड़ी, ये ओसामा बिन लादेन है, ये देख लो ओसामा बिन लादेन है, ध्यान रखना। ये बंदूक और ये इसका बेटा, हालांकि इसके बहुत सारे बेटे थे दस ग्यारह, और ये माना जाता है कि ओसामा बिन लादेन बावन भाई थे, बावन, फिफ्टी टू। हालांकि ये एक माँ के नहीं थे और अलग अलग माँ के थे। मुस्लिम समाज में कई विवाह करते हैं, इस ओसामा बिन लादेन ने भी चार पांच विवाह किए थे। लेकिन इसका जो एक तगड़ा जो बेटा फेमस हुआ है उसका नाम था हजमा बिन लादेन, हमजा बिन लादेन। ठीक है, तो ये अब वर्तमान में जिंदा है, कहाँ है, मर गया, कैसे, कोई व्यवस्था है, ये कोई अता पता नहीं है, क्योंकि ये आतंकवादी है, अलकायदा का प्रमुख है। ठीक है, अब क्या हुआ ध्यान समझना। इस ओसामा बिन लादेन ने, ओसामा बिन लादेन ने अलकायदा नाम का एक नया संगठन बताया था, ये मैंने बता ही दिया आपको। क्यों बनाया, क्योंकि अमेरिका ने पैसा व हथियार देना क्या कर दिया, बंद कर दिया। अब ये अमेरिका के जो प्लेन है उनको पत्ते की तरह उड़ाने लगे। कुल मिला के समझ में आ गई होगी बात आपके। और यहाँ पर अमेरिका का एक बहुत प्रचलित, यानी कि अमेरिका भारत इससे पहले, यानी कि बात है 11 सितंबर 2001 की बात है, और 11 सितंबर 2001 की बात है जब अमेरिका के समझ में आया 11 सितंबर 2001 को कि आतंकवाद क्या चीज़ है। भारत गिड़गिड़ाते गिड़गिड़ाते मर गया, भारत कहते कहते थक गया कि आतंकवाद को बस में करो, PAKISTAN इसको पनाह दे रहा है फलाना, लेकिन भारत की अमेरिका ने एक नहीं सुनी। लेकिन जब खुद पे बीती ना, जब बुद्धि ठिकाने आई अमेरिका की। तो बात 11 सितंबर 2001 की है। 11 सितंबर का मतलब देखो, ये तारीख ग्यारहवां महीना, 11 तारीख है और सितंबर जो है वो नौवां महीना है, तो 9/11 इसी को कहते हैं। लेकिन ये 9, तुम पहले ये मत सोचना कि 9 तारीख है, नौवा महीना है, ध्यान रखना। 9/11 के नाम से प्रचलित है ये, ध्यान रखना। 9/11 की बात है, 9/11 का मतलब है 11 तारीख नौवा महीना 2001 की बात है। और इस टाइम उन्होंने क्या किया, इस ओसामा बिन लादेन ने चार जो प्लेन थे उनको हाईजैक करवा लिया और उनको जो है वो खतरनाक पायलट ऐसे थे, उनको पायलटों को मार के खुद चलाने लग गए। और ये अमेरिका की बहुत तगड़ी बिल्डिंग थी, ऊंची बिल्डिंग, तगड़ी बिल्डिंग नहीं कह सकते, ये तो तगड़ा ही काम था बेटा, जिसका नाम था वर्ल्ड ट्रेड सेंटर। अब तुम कहोगे सर ये जीटी की तरह नहीं है, डब्ल्यूटीपी वर्ल्ड ट्रेड पार्क, ऐसा नहीं है बेटा, ये वर्ल्ड ट्रेड सेंटर था। और वर्ल्ड ट्रेड सेंटर यानी कि बहुत बड़ी इमारत, देखो कितनी छोटी छोटी, देखो कितनी तगड़ी है, दूर से फोटो है, ध्यान रखना। ये इसमें ही घुसेड़ दिया एयरप्लेनों को, ठोकर दिया बिल्डिंग में ही। अब ये पक्षी भी अगर अड़ जाता है ना प्लेन के तो आग लग जाती है, तो बिल्डिंग में तो तुम देख लो आप कितना खतरनाक तरीके से ये विस्फोट हुआ। ताश की पत्तों की तरह बिल्डिंग तहस नहस हो गई और लगभग ऐसा माना जाता है कि 3000 लोगों की क्या हुई, मृत्यु हो गई। एक इधर से ठोका, एक इधर से आया, इधर से ठोका, दो आमने सामने से ठोका। और सुनना, इस इस वाली बिल्डिंग पे ठोका था, एक इधर से ठोक दिया प्लेन, एक इधर से आके इधर से ठोक दिया। और जब ये बिल्डिंग को ठोकी, ये गिरी आग लग करके, ये बिल्डिंग इस वाली बिल्डिंग के ऊपर गिर गई, तो ये और ले बैठी साथ में, ये लो। अमेरिका की आंख खुल गई उस टाइम बेटा कि आतंकवाद क्या चीज है। ओसामा बिन लादेन ने दूसरे दिन ही कबूल किया, दूसरे दिन कबूल किया ओसामा बिन लादेन ने। क्या कबूल किया? ये सब मेरा काम है। आ रही बात समझ में? ये मेरा काम है, उखाड़ दो जो उखाड़ना है। ओके, ये ओसामा बिन लादेन की बात। अब ध्यान समझना बात। तो ये उमर बोला सारी चीज आपके समझ में आ गई होगी। <clears throat> तालिबानों का मामला, सर ये बात सही है। ये जो उमर उमर ये वाला जो है कहाँ गया ये उमर, मुल्ला उमर, ये ये किसी आतंकवादी के कुछ गतिविधियों के कारण PAKISTAN की आ, सरकार ने इसे गिरफ्तार कर लिया था और 2013 में इसकी क्या हो गई थी, मौत हो गई थी वैसे तो। लेकिन इसको जब कैद कैद किया था तो इसे अमेरिका ने छुड़वाया था, ध्यान रखना। किसे? इसे अमेरिका के कहने पर इसको छोड़ा था, अमेरिका के कहने पर, ठीक है। और इसी के ये जो मुल्ला उमर है, इस मुल्ला उमर के टाइम पर एक व्यक्ति हुआ करता था जिसका नाम है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ये सॉरी ओसामा बिन लादेन का क्या हुआ फिर ये तो देखो एक बार। बिल्कुल जब अमेरिका में ये व्यवस्था हो गई, ध्यान समझना, ये वर्ल्ड ट्रेड सेंटर जो है इस पर व्यवस्था, तो अमेरिका की खोपड़ी खराब। अमेरिका ने तुरंत, यानी कि 2001 की बात है, ध्यान रखना। अब सुनना, मैंने आपको अभी अभी बताया था, क्या बताया था सर, कि सर उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2001 तक तालिबानों ने अफगानिस्तान पे कब्जा किया, आया ना। 2001 में अलाउ सॉरी ओसामा बिन लादेन ने अमेरिका के डब्ल्यू टी सी जो सेंटर है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, उस पर बिल्डिंग विस्फोट, तो अमेरिका की खोपड़ी खराब। अमेरिका ने तुरंत आक्रमण किया किसके ऊपर, अफगानिस्तान के ऊपर, आया ना। अमेरिका आगे होगी बात समझ में। तो 2001 में अमेरिका के अंडर में अफगानिस्तान आ गया कुल मिला के, और अमेरिका की जो फौज थी उन्होंने तालिबान जो कि कब्जा कर रखा था, तालिबान ने अफगानिस्तान के ऊपर मतलब थोड़े बहुत मतलब कुछ ही घंटों में जो है पूरा तालिबान अफगानिस्तान खाली करवा लिया तालिबानों से। थोड़ा समझ में नहीं आ रहा होगा आपके, थोड़ा समझना मैं क्या कहना चाहता हूँ कि मैंने आपसे ये कहा था, थोड़ा समझना कि सर यहाँ पर मैंने आपको ये बताया था, क्या बताया था कि यहाँ अमेरिका ने जो है तालिबानियों ने यहाँ अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया था उन्नीस सौ अट्ठानवे में, 2001 तक ओसामा बिन लादेन ने फिर अमेरिका पर ये बिल्डिंग गिरा दी, 9/11 कर दिया, 9/11 कर दिया तो अमेरिका ने यहाँ सेना भेजी, सेना भेजी तो पूरे तालिबानियों को ओसामा बिन लादेन जो है छुप करके PAKISTAN में जा बैठा। इसीलिए तो PAKISTAN का नाम आतंकवादियों में आता है। ये आतंक आप सुने होंगे मोदी जी भाषण देते हैं, PAKISTAN हमारा देश, पड़ोसी देश, आतंकवाद को पनाह देता है। पनाह का मतलब रहने के लिए जगह देता है। अब चोर को तुम अपने घर घुसाओगे तो तुम भी चोर हो बेटा, ट्रेनिंग भी देता था ये तो। आ गई होगी बात समझ में। तो भाई साहब अमेरिका ने यहाँ पर जो है अटैक करके पूरा तालिबान से खाली करवा लिया अफगानिस्तान, और अफगानिस्तान पर अपनी सेना रखी यहाँ पर। 2001 की बात है, आगे होगी बात समझ में, 2001 की बात है। उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेके 2001 तक तो अफगानिस्तान, उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले किसका शासन चलता था अफगानिस्तान में? अफगानिस्तान ही हो गई। फिर तालिबान आ गया, तालिबान आ गया, तालिबान 2001, तालिबान को फिर 2001 में अमेरिका ने हटा दिया वापस, अफगानिस्तान में वही प्रधानमंत्री राष्ट्रपति बना दिए। ठीक है, हम तुम्हारी सुरक्षा करेंगे अमेरिका ने कहा, बोले ठीक है। सेना रखी अमेरिका ने यहाँ 2001 से, अब क्या चल रहा है 2021, 2001 से लेके 2021 यानी कि 20 साल तक अमेरिका ने यहाँ सेना पटकी रखी।
और अब जाकर के वही 9/11 को ही, यानी कि 11 सितंबर को, 11 सितंबर 2021 को अपनी सेना वापस बुलाई है अमेरिका ने। क्यों बुलाई? हालांकि ये ऐलान डोनाल्ड ट्रंप ने कर दिया था कि मैं, क्योंकि उसको नुकसान हो रहा था अमेरिका को, उनकी घोड़ी उनका घास मोल करे नारायण दास। ओसामा बिन लादेन को तो जो कि इन्होंने हमला किया उसको तो सल्टा दिया था अमेरिका ने, अभी बात करेंगे 2011 में ही। 2001 में हमला किया लादेन ने अमेरिका के ऊपर 9/11, 2001 में, 10 साल बाद यानी 2011 में जाकर के ओसामा बिन लादेन मरा था। 10 साल तक कुत्ते की तरह पीछे पड़ी रही अमेरिका की फोर्स अफगानिस्तान में, ढूंढती रही, मिला ही नहीं लादेन। और जब 2021 में जाके जो, जो ट्रंप ने ऐलान किया था, फिर जो बाइडन जो सरकार आई, नए राष्ट्रपति बने अमेरिका के, उन्होंने कहा कि हमारी सेना वापस बुलाते हैं, खर्चा बहुत होता है, अफगानिस्तान को अफगानिस्तान के हिसाब से रहने दो। और जैसे ही अमेरिका की फोर्स हटी, तुरंत तालिबान, फिर तालिबानी वहां संगठन थे, तुरंत वहां पर कब्जा कर लिया पूरे। और कैसे कब्जा किया वो आपको पता ही होगा तालिबानियों ने। लेकिन अब की बार जो तालिबानियों ने कब्जा किया वो मारकाट नहीं मचाई, उन्होंने कहा हम लोकतंत्र स्थापित करेंगे, चुनाव वगैरह कराएंगे, लेकिन सरकार हम चलाएंगे। पिछली बार जो उन्नीस सौ अट्ठानवे में किया था वो खतरनाक सरेआम फांसी लटका देते, अब की बार ऐसा नहीं किया। अब की बार ऐसा करता तो फिर अब की बार तो तगड़ा तृतीय विश्व युद्ध ही होता। आ गई होगी बात आपके समझ में थोड़ी बहुत। अब 2001 में, यहाँ पे 2001 की अगर बात करें तो 2001 में 2001 में ओसामा बिन लादेन ने आ, ये 9/11 किया था किस पर? अमेरिका पर, यूएसए पे, 2001 पे ओसामा बिन लादेन। अब जैसे 2001 पे तो इन्होंने फोर्स यहाँ भेजी, कहाँ है ओसामा बिन लादेन, मार डालेंगे, उखाड़ देंगे। बेटा 2011 में जाके पता लगा, ठीक है, 2011 में जाकर के पता लगा ओसामा बिन लादेन का। ये देखो मैंने यहाँ लिख दिया है, 2001 से लेके 2021 तक 20 वर्षों तक अमेरिका की सेना अफगानिस्तान में पड़ी रही। 11 सितंबर 2021 को पुनः वापसी अमेरिका ने की, जो बाइडेन ने, ठीक है। अब समझना बात 2 मई 2011 की है, 2 मई 2011।
अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA को किसी ने गुप्तचर संस्था, किसी व्यक्ति ने सूचना दी कि जो ओसामा बिन लादेन है कि जो कि 9/11 का प्रमुख गुनाहगार है, दो हज़ार ग्यारह एक में, दो हज़ार एक में जो बिल्डिंगों पे 9/11 हमला किया था, जो वो अफगानिस्तान में तुम पड़े हो सेना डाल के, वहाँ है ही नहीं। बोलो कहाँ है? बोलो PAKISTAN में। सर PAKISTAN में कहाँ है? तो ये जो लाल जगह आपको दिख रही है इसका नाम है एबटाबाद। जगह का नाम है क्या? एबटाबाद, PAKISTAN में। अब तुम देख लो कितना खतरनाक आतंकवादी भारत के कितने नजदीक था। दिल्ली यहाँ पे है, इसलिए भारत और PAKISTAN के नहीं बनती। और पा-, अब PAKISTAN की राजधानी इस्लामाबाद ये रही। अब PAKISTAN के अंदर कोई ये कहता है कि यहाँ कोई व्यक्ति है, पता नहीं चले ऐसा कैसा PAKISTAN. अब उस टाइम अमेरिका के, अमेरिका का दुश्मन था ये ओसामा बिन लादेन। उस टाइम अमेरिका के राष्ट्रपति थे BARAK OBAMA, बहुत अच्छे आदमी थे BARAK OBAMA, चौवालीसवें राष्ट्रपति थे अमेरिका के, चौवालीसवें राष्ट्रपति BARAK OBAMA. और BARAK OBAMA ने 2 मई 2011 की बात है, तुरंत रातों रात, रातों रात वहां पर एयरफोर्स भेजी। और एक मकान था इस एबटाबाद में, उस मकान या गुफा मतलब एक मकान ऐसा था तगड़ा, ऊपर से इतनी तगड़ी टीम थी अमेरिका की एयरफोर्स की, तो उन्होंने एक कोई गोला फेंका उस दीवार मतलब मकान की छत पे छेद हो गया, और इतना तगड़ा वो था कि उस ओसामा बिन लादेन के जिस जगह बैठा था वहीं ऊपर छत, छत में छेद करके एयरफोर्स ने बिल्कुल ओसामा बिन लादेन को सलटा दिया, मार गिराया। ये बात है 2 मई 2011 की, और ये उस टाइम अखबार भरे आए थे 2011 में, आ, कितनी तगड़ी सफलता थी अमेरिका की। और ये सुबह यानी कि रात का ये था, सुबह फिर लगभग रात के समथिंग ओबामा ने ऐलान किया कि ओसामा बिन लादेन मारा गया। अब सुनो, 2001 से लेकर के 2001 को हुआ था हमला, 2011 को मारा, इसके बीच जो ये 10 साल हैं, 10 साल बाद इसमें बीच बीच में 10 साल तक रोज अखबारों में एक दो दिन में, महीने डेढ़ महीने में रोज आती थी, शायद ओसामा बिन लादेन अब मर गया है, फलानी जगह उसकी जैसा देखा गया शकल, मर गया अब नहीं रहा, लेकिन मरा 2011 में था। आगे होगी बात आपकी समझ में। अब देखो ये इंडिया था, ये पाक, इसलिए PAKISTAN जो है अलग थलग पड़ा है अमेरिका, अमेरिका के और PAKISTAN के इसलिए नहीं बनती अब जाके। नहीं पहला देखो, पहले जो है अमेरिका ट्रेनिंग के लिए भेजता था इधर।
अब उसकी खोपड़ी खराब अमेरिका, यार तुमने हमारे ही व्यक्ति को तुमने यहाँ मतलब ओसामा बिन लादेन को छिपा के रखा है। तब भारत के और अमेरिका के नजदीकी बढ़ी है कि भारत सही है या PAKISTAN बेकार है। आ गई होगी बात आपके समझ में। अब देखो, मैंने आपसे कहा था कि मुल्ला मुल्ला उमर जो कि तालिबानी नेता था, छात्रों का संगठन का, मुल्ला उमर बताया था मैंने, ये आंख इसकी ऐसी है। इसी के टाइम ये एक व्यक्ति हुआ था जिसका ना, ये मतलब इसी के थोड़ा थोड़ा छोटा था, मतलब जिसका नाम था अब्दुल गनी बरादर। क्या नाम था? अब्दुल गनी बरादर। ये जो बरादर नाम जो है ये इस मुल्ला उमर ने ही दिया था, ध्यान रखना। और वर्तमान में ये चाहता है कि मैं पूरे अफगानिस्तान को संभालूं। और ये माइक वाइक भी इसके लग रहा है, आप देखो ये, और ये एक वेल अप टू डेट कुर्सी पे बैठा है, बिल्कुल दाढ़ी वाड़ी सेट वेट करके, और इसने अपने आप को घोषित कर दिया कि मैं यहाँ का क्या हूँ, प्रधानमंत्री हूँ या राष्ट्रपति हूँ, जो भी है देख लें। आ गई होगी बात आपके समझ में, अब्दुल गनी बरादर। और जब इन्होंने राजी राजी तालिबानियों ने अफगानिस्तान पे कब्जा कर लिया, काबुल पे, कांधार पे, तो वहां से जो, क्योंकि उन्होंने देखा वहां के जो लोग रहते थे उन्होंने सोचा ये तो पहले की तरह मार धाड़ करेंगे, तो जो तालिबानियों से चिढ़ते हैं वो लोग वहां से भाग उठे। और भागने की तस्वीर आपको पता ही है, ऐसे प्लेनों में देखो कैसे लटक लटक के चल रहे हैं, कोई ऊपर प्लेन के ऊपर छत पे, छत पे ही सफर कर रहा था, कोई कैसे, सबने अपनी जान बचाई। अब आगे देखते हैं, देखें अब ये जो अब्दुल गनी बरादर जो है ये कैसे व्यवस्था करता है, लोकतंत्र चाहता है, कैसे करेगा, या इनकी तरह ही कुछ करेगा कारनामे। ये मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, अब ये अगर इसके हाथ में है, अब ये शहरिया कानून लगाएगा, महिलाओं को कितनी छूट देता है। हालांकि कह तो ये पूरी पूरी राय है कि चुनाव में महिलाओं को भी वो देंगे, सारा कुछ करेंगे, चिंता मत करो। अच्छा, इससे पहले अब ये देखो, अब अफगानिस्तान पर किसकी सस्ता संता आ गई, अब तालिबानियों की। पहले आई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे में तालिबानियों की, 2001 तक रही थी, अमेरिका ने भगा दिया था। और जैसे अमेरिका 2021 में सेना हटा ली, वापस आ गए। उस टाइम इन्होंने मार धाड़ मचाई थी, अब की बार मार धाड़ नहीं मचाई। लेकिन उस टाइम जब तालिबानियों ने सरकार बनाई थी, तालिबानियों ने, तो तालिबानियों ने सरकार बनाई तो इसकी जो मान्यता दी थी विदेशों ने, उसमें एक तो PAKISTAN था कि हाँ तालिबान एक देश है, सही है, मान्यता दे दी। एक सऊदी अरब, इनके दोस्त देखो कितने खतरनाक है, पाक ने, सऊदी अरब ने, और एक यूएई, यूएई का मतलब संयुक्त अरब अमीरात, ये भी एक मुस्लिम देश है जिसमें आईपीएल वगैरह हुए थे शायद। तो ये तीन देशों ने ही मान्यता दी थी कि हाँ ये सही है। अब अब की बार देखिए ये सरकार बनाते हैं, कितने लोग इसको मान्यता देते हैं वो बाद की बात है।
आ गई होगी बात समझ में। कुल मिला के ये PAKISTAN के फेवर की सरकार हो गई। PAKISTAN तालिबानियों में अच्छी उठती है, तुमको पता है, ठीक है। तो ये बात आपके सबके समझ में आ गई होगी और इस प्रकार मैंने पूरा चैप्टर आपको समझाने की कोशिश की, और कहीं पे अगर दिक्कत या कोई गलत तथ्य अगर बता दिया तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, ठीक। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही कुछ रोचक तथ्य आपको बताया जाए तो चैनल को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, शुभ रात्रि।